ये है लुक अप, ये है Look up to और ये है लुक फॉर। लुक अप का मतलब क्या होता है? लुक अप का मतलब भी होता है ढूंढना, ठीक है। लुक अप का मतलब भी है किसी चीज़ को ढूंढना, और लुक फॉर का मतलब भी होता है ढूंढना, किसी चीज़ को ढूंढना। लेकिन दोनों में डिफरेंस है। अगर डिक्शनरी में मीनिंग वगैरह ढूंढ रहे हो ना, जैसे ऐसा नहीं है कि आपका डिक्शनरी का मीनिंग खो गया है आप उसको ढूंढ रहे हो, किसी रेफरेंस वगैरह के लिए, कोई चीज़ जानकारी के लिए, नॉलेज के लिए किसी चीज़ को ढूंढ रहे हो रेफरेंस के लिए, तो वहाँ पे लुक अप लगाओगे। लेकिन अगर आपकी कोई चीज़ खो गई है, आपका मोबाइल खो गया, आपका बुक खो गया, को आपके फ्रेंड खो गए, कोई चीज़ खो गया है या कोई चीज़ छुपा हुआ है या खो गया है, उसको ढूंढ रहे हो तो लुक फॉर लगाना। I am looking for my mobile cell phone, I am looking for my friend, ठीक है। हाँ, और एक होता है Look up to. आप बोलोगे लुक अप का मतलब तो ढूंढना होता है, look up, look up to, look up to का मतलब है एकदम ऊपर, किसी को सम्मान भाव से देखना, रिस्पेक्ट करना, रिस्पेक्ट करना, ठीक है। तो ये चीज़ को ध्यान रखना है। हाँ, ये चीज़ को ध्यान रखना है कि एक है लुक अप, लुक अप मतलब ढूंढना, ठीक है, और Look up to का मतलब है किसी को रिस्पेक्ट भाव से देखना। अभी लिखना नहीं, कुछ भी लिखना नहीं, रिस-, रिस्पेक्ट भाव से देखना। और एक होता है ना लुक अप, अप देख रहे हो, जैसे भगवान ऊपर है, आप भगवान को रिस्पेक्ट भाव से देख रहे हो, ठीक है। भगवान की मूर्ति जनरली करते हैं ना, आपसे हाइट से थोड़े से ऊपर लगाते हैं। और एक होता है लुक डाउन, लुक डाउन का मतलब है एकदम नीचे। ये तो लुक अप का मतलब है रिस्पेक्ट करना, और लुक डाउन एक ऑन होता है और एक अपॉन होता है। लुक डाउन अपॉन का मतलब है किसी को रिस्पेक्ट नहीं देना, किसी को इंसल्ट करना, किसी को तुच्छ नज़र से देखना, इंफीरियर समझना। तो याद रखना, Look up to का मतलब है ऊपर रिस्पेक्ट देना, और लुक डाउन का मतलब है किसी को सम्मान नहीं देना, इंसल्ट करना। लुक डाउन ऑन भी होता है, लुक डाउन अपॉन भी होता है, ठीक है। तो ये चीज़ याद रखना है, ये चीज़ याद रखना है। Look up to you respect करना, लुक डाउन इंसल्ट करना। और अकेला लुक अप का मतलब होता है सर्च करना। वैसे सारे, सारा है, सारा चीज़ है आपके स्लाइड में है, टेंशन लेने की बात नहीं है। तो मैं थोड़ा कंपैरिजन कर करके सामने पढ़ा रही हूँ, आपका इजी हो जाए, ठीक है।